ये कथा गुरु गोरखनाथ और माता बाछल के बीच संवाद को दर्शाती है। इसमें माता बाछल को आश्वासन दिया जाता है कि उनके पुत्र महान कार्य करेंगे। गुरु गोरखनाथ का पाताल लोक में जाना और नागों द्वारा बाधा उत्पन्न करना इस बात का प्रतीक है कि महान कार्यों के लिए कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। दूसरी कहानी में जब गुरु गोरखनाथ ने अर्जुन के वंशज राजा जन्मेजय को शक्तिशाली वरदान दिया, तो तक्षक नाग ने उनका पीछा किया। इस संघर्ष में गुरु की शक्ति और साहस का परिचय मिलता है, जो ये दर्शाता है कि सच्चे भक्तों की रक्षा के लिए देवता हमेशा तत्पर रहते हैं। इन कथाओं में धर्म, साहस और भक्ति का संदेश है, जो आज भी प्रासंगिक है।